Makers कर रहे हैं एक बड़ा प्लान Vivian Dsena के खिलाफ। मैंने कुछ चीज़ें नोटिस की हैं और देखना, जो चीज़ें फ्यूचर की मैं प्रडिक्ट करती हूँ इस शो को लेके, वो चीज़ें डेफिनेटली होती हैं और वो उसी तरीके से होती हैं क्योंकि मैं काफ़ी टाइम हो चुका है इस शो को बहुत ही नज़दीकी से फॉलो करते हुए। मुझे कभी कभार प्रडिक्शन ऐसा नहीं है कि भाई मैं भगवान हूँ, प्रडिक्शंस जो है वो गलत हो जाती हैं, बट ज़्यादातर प्रडिक्शंस जो है मेरी एकदम सही रही है। आप लोगों ने एक चीज़ नोटिस की है, शिल्पा, करणवीर और विवियन का जो रिश्ता है ये मतलब कि आगे पीछे आगे पीछे घूमे जा रहा है, रिपीट एंड रिपीट ये रिश्ते के बारे में बात हुई जा रही है। और फराह ने जो है दो तीन बार जो है इसका जिक्र किया कि भाई करणवीर तुम्हारे लिए बहुत अच्छा है, और करणवीर को बोला छोड़ दे यार, यानी कि मतलब कि इसको जान दे, पर करणवीर नहीं छोड़ेगा पता है, पर विवियन को कोई फ़र्क नहीं पड़ता तुमसे, तुम रहो ना रहो उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, अगर तुम चली गई तभी भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, वगैरह वगैरह चीज़ें। यानी कि शिल्पा के माइंड में कंटिन्यूसली जो है ये चीज़ डाली जा रही है कि भाई तुम्हारे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो है वो करणवीर है और करणवीर ही तुम्हारा ज़्यादा सगा है, विवियन को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ठीक है, विवियन को कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। विवियन एक दिल से जो है शिल्पा को मानता ज़रूर है, पर जिस तरीके से शिल्पा हरकतें करती है वो चीज़ें जो है वो किसी को भी पसंद नहीं आती। और अभी इन सब चीज़ों को करते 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 एक टास्क भी बना दिया कि बताइए आप कि किसका रिश्ता अब ख़त्म हो जाना चाहिए। आप ये फीडबैक दे रहे हैं और उसके बाद वैसा ही आप एक टास्क लेके आ रही हैं कि रिश्ता ख़त्म हो जाना चाहिए, तो नॉर्मल आपने एक आंसर जो है आपने ऑडियंस के सामने और घर के मौजूद सदस्यों के सामने जो है रख दिया है कि जो शिल्पा और शिल्पा और विवियन का रिश्ता है वो ख़त्म होना चाहिए। सही बात है, विवियन भी जो है वीकेंड के वार से पहले ये बात करते हुए नज़र आए थे, जिसके ऊपर मैंने वीडियो बनाई थी कि भाई जब अविनाश ने बोला था कि विवियन शिल्पा, शिल्पा विवियन के पीछे, ठीक है, और शिल्पा के पीछे करण, और ये तीनों को फ़ायदा हो रहा है, तीनों को फ़ायदा हो रहा है, जो कि काफ़ी सारी बात करते हैं अविनाश और विवियन ये बात बोलते हैं कि भाई ये लूप में मैं फंसना नहीं चाहता हूँ, मैं शिल्पा से बात करके इस चीज़ को यहीं पे ख़त्म कर दूंगा, मुझे ये रिश्ता एनीमोर नहीं चाहिए। विवियन की वो चीज़ें जो है दिखाई नहीं गई एपिसोड में, जो है इवन अविनाश के साथ भी जो बातें की विवियन ने शिल्पा से रिलेटेड वो भी नहीं दिखाया गया। अब टास्क लेके आ गए इन फ्यूचर, क्योंकि बहुत जल्दी जो है ये चीज़ ज़रूर आएगी, क्योंकि शिल्पा जो है, शिल्पा के सामने दो लोगों को रखा जाता है और शिल्पा ने जो है हमेशा बोला कि मैं दो लोगों में कभी भी किसी को चुन नहीं सकती, नहीं चुन सकती, नहीं चुन सकती।
अब शिल्पा के सामने जो है दो लोगों को रखा जाएगा। जब उसके दिमाग में ये फीडबैक दोबारा दोबारा से डाल दिया गया कि तेरा सगा जो है करण है, विवियन नहीं है। चलो विवियन नहीं है, मान लिया, पर विवियन की सगी तू तो है, तो ये चीज़ जो है तू बार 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 बोल रही है। तो अब जो है लाडली भी तो है ना आखिरकार शिल्पा, शिल्पा भी लाडली है, करणवीर भी लाडला है, विवियन लाडला नहीं है। विवियन के खिलाफ ये चीज़ें की जा रही हैं। आने वाले दिन में एक ऐसा चीज़ ज़रूर लाई जाएगी। इतनी सी चीज़ के लिए रिश्ते ख़त्म होने का टास्क लेके आ गए हैं अगर घर में, तो इतनी बड़ी चीज़ के लिए क्या नहीं लेके आएंगे टास्क? लेके आएंगे टास्क जहाँ पर शिल्पा को जो है चुनना पड़ेगा विवियन और करणवीर में से। जहाँ पर करणवीर को वो चुनेगी, डेफिनेटली चुनेगी। वहाँ पर उस वक्त अगर शिल्पा ने विवियन को चुन लिया तब एक अलग कंटेंट, ठीक है, मिल गया। अगर उसने करणवीर को चुना तो उन्होंने जो चीज़ सोची होगी आगे के लिए वो चीज़ तो पूरी होगी, और बाहरी दुनिया में जो है कोई भी शिल्पा शिल्पा के ऊपर जो है उंगली नहीं उठा पाएगा। और अगर विवियन और या तो ईशा या अविनाश इन उस सिचुएशन को लेके अगर शिल्पा के ऊपर उंगली उठाएंगे तो वो गलत दिखाई देंगे। इस तरीके से जो है वो Makers का माइंड चलता है। हालांकि मेरा तो बहुत ही अच्छे से चल रहा भाई, मेरे को तो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग लग रही है मेरी ही बातें। तो Makers ऐसी चीज़ें करेंगे या नहीं करेंगे ये तो आने वाले दिनों में पता चलेगा, पर उनकी ये साजिश जो है, इस साजिश को देख के जो है ये प्रेडिक्शन मेरी बन रही है। क्या है आपका कहना, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। इसी के साथ मैं लेती हूँ इजाज़त, नमस्कार।